नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Deepak Agritutorial में। और आज हम लोग देखेंगे मुर्गी पालन व्यवसाय शुरू करने के लिए सरकार कितने सब्सिडी देती है, कितने रुपए की सब्सिडी देती है। चलिए हम देखते हैं मुर्गी पालन के व्यवसाय से होगी लाखों की कमाई, जाने लागत एवं सब्सिडी। इन दिनों मुर्गी पालन मुर्गी पालन व्यवसाय बहुत तेजी से बढ़ रहा है। बाजार में मुर्गियों के साथ अंडों की मांग भी बढ़ रही है। इस तरह हम व्यवसाय से जुड़े इस व्यवसाय से जुड़े व्यक्ति आ, कम समय में लाखों की कमाई कर सकते हैं। अगर आप भी इस व्यवसाय से जुड़ना चाहते हैं तो इसे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां होना आवश्यक है। चलिए हम देखते हैं कि इस व्यवसाय से व्यवसाय शुरुआत करने के लिए मिलने वाली सब्सिडी के बारे में। मुर्गी पालन में लागत एवं मुनाफा। शुरुआत में मुर्गियों के लिए स्थान, आवास, पिंजड़े मुर्गियां पिंजड़े मुर्गियां दाने आदि की खरीदारी के खरीदारी में करीब पाँच से छह लाख रुपए की लागत आती है। डेढ़ हजार मुर्गियों का पालन करने के लिए दस प्रतिशत से ज्यादा चूजों की आवश्यकता होती है। एक लेयर पेरेंट बर्थ की लागत लगभग तीस से पैंतीस रुपए होती है, यानी मुर्गियों की खरीदारी पर पचास हजार रुपए की लागत आती है। एक लेयर पेरेंट बर्ड वर्ड खरीदने में एक लेयर पेरेंट बर्ड करीब तीन सौ अंडे देती है, जिससे हर महीने पचास हजार से एक लाख रुपए तक की कमाई होती है। अब देखिए हम देखते देखेंगे मुर्गी पालन के लिए सब्सिडी। मुर्गी पालन के लिए सरकार की तरफ से 25 प्रतिशत तक की सब्सिडी सब्सिडी दी जाती है। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति, कहने का मतलब है एससी और एसटी के उम्मीदवारों को 35 प्रतिशत तक की सब्सिडी दी जाती है। ठीक है, अगर आप एससी और एसटी में आते हैं तो आपको जितनी भी लागत होगी उसकी 35 प्रतिशत तक की सब्सिडी दी जाएगी सरकार की तरफ से। लेकिन अगर आप एससी एसटी के नहीं हैं तो आपको 25 प्रतिशत तक सब्सिडी दी जाएगी। कुछ सरकारी बैंक की तरफ से कुल लागत का पचहत्तर प्रतिशत तक का भी लोन लिया जा सकता है।